नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 8 नवंबर 2021 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। आज देखो हिंदू में जो आर्टिकल्स हैं ना, थोड़े घिसे पिटे टाइप के हैं। मतलब जैसे मनरेगा की पेमेंट डिले हो रही है, Aukus, फ्यूल प्राइसेस का घटना, तो मतलब इन आर्टिकल्स में ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा यूनिक चीज़ें मिलेंगी। ऐसे पॉइंट्स देखने को मिलेंगे जो कहीं ना कहीं ऑलरेडी या तो आपको पता है या फिर ना भी पता हो तो भी आप लिख सकते हो आंसर्स में। तो इन तीनों को तो हम डिस्कस करेंगे ही, छोड़ेंगे नहीं, लेकिन दो इश्यूज अलग से डिस्कस करेंगे। एक तो मैन और वाइल्ड लाइफ के बीच कंफ्लिक्ट से संबंधित और एक हॉर्टिकल्चर से संबंधित। दोनों जो हैं वो जीएस पेपर थ्री के टॉपिक्स हैं। कोट आज का है एरिस्टोटल का, educating the mind without educating the heart is no education at all. मतलब माइंड को एजुकेट करना बिना हार्ट के एजुकेट किए तो ये तो देखो एजुकेशन है ही नहीं। अगर कोई पर्सन एजुकेटेड है लेकिन उसके अंदर कंपैशन नहीं है, उसका जो हार्ट है वो धड़कता नहीं है मानवता के लिए, फिर क्या वो पर्सन एजुकेटेड है? ये एरिस्टोटल का मानना था जो कि सही भी है। ऐसे में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, एथिक्स में भी इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article horticulture sector से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के एग्रीकल्चर से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले देखो हम एग्रीकल्चर सेक्टर से संबंधित बेसिक्स की बात करते हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर में छह कैटेगरीज के पौधे आते हैं। सबसे पहले पोमोलॉजी यानी फ्रूट्स, उसके बाद ओलेरिकल्चर यानी वेजिटेबल्स सब्जियां, तीसरे नंबर पर फूल यानी फ्लोरिकल्चर, उसके बाद प्लांटेशन क्रॉप्स जैसे कि कॉफ़ी, स्पाइसेस यानी मसाले, और सबसे लास्ट में aromatics and herbal medicine. Aromatics crops देखो वो क्रॉप्स होती हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है स्पेशल फ्लेवर के लिए या फिर स्मेल के लिए। जैसे देखो अश्वगंधा का पौधा है। अगर हम बात करें प्रेजेंट स्टेटस क्या है इंडिया का हॉर्टिकल्चर सेक्टर में, अच्छा है। अभी देखो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के मामले में इंडिया सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, यानी वर्ल्ड में दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा फ्रूट्स और वेजिटेबल्स इंडिया में ही प्रोड्यूस होती हैं। और मसालों की बात करें तो इंडिया सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मसालों का पूरे वर्ल्ड में और सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर भी है। साउथ इंडिया में खास करके केरला में, कर्नाटक में बहुत मसाले प्रोड्यूस होते हैं हमारे देश में। और देखो हमारे देश का सिर्फ 14% जो एग्रीकल्चर लैंड है ना हॉर्टिकल्चर के लिए इस्तेमाल होता है, जो कि होगा ऑलमोस्ट 25 मिलियन हेक्टेयर के आसपास। लेकिन बावजूद इसके हॉर्टिकल्चर सेक्टर हमारे देश की एग्रीकल्चर जीडीपी में नहीं, एग्रीकल्चर जीवीएम में यानी ग्रोस वैल्यू एडेड में 33% कंट्रीब्यूट करता है। 25 मिलियन हेक्टेयर पर हॉर्टिकल्चर के क्रॉप्स उगाई जाती हैं, जिसका टोटल वेट होता है 300 मिलियन टन।
प्रोडक्टिविटी कितनी है? एवरेज तौर पर हॉर्टिकल्चर की प्रोडक्टिविटी है 12.5 टन पर हेक्टेयर, जबकि जो ये फ़ूड ग्रेन्स हैं, जैसे पैडी और वीट उगाया जाता है, इनमें देखो एवरेज प्रोडक्टिविटी है 2.25 टन पर हेक्टेयर। तो आप कंपेयर कर सकते हो, हॉर्टिकल्चर सेक्टर में प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा होती है। इंपॉर्टेंस काफ़ी है हॉर्टिकल्चर सेक्टर की, क्योंकि देखो जैसे अब फूल हैं, सब्ज़ियाँ हैं, फल हैं, इनकी डिमांड कंज्यूमर्स की तरफ़ से ज़्यादा होती है। क्यों? कंज्यूमर्स को पता होता है इनके न्यूट्रिशनल बेनिफिट्स के बारे में, सबको पता है वेजिटेबल्स में, फ्रूट्स में न्यूट्रिशन होते हैं, इसलिए इनकी डिमांड रिलेटिवली ज़्यादा होती है। और जैसा हमने डिस्कस किया, पर हेक्टेयर प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा है हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स की। नेक्स्ट पॉइंट, देखो अभी हिडन हंगर इंडिया में काफ़ी ज़्यादा है। हम बार बार डिस्कस करते हैं कि छोटे बच्चों में न्यूट्रिशन की कमी ज़्यादा देखी जाती है इंडिया में। तो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स अगर हमारे देश में सफिशिएंट मात्रा में हो तो उनके दाम भी ज़्यादा नहीं होंगे और हमारे देश में जो हिडन हंगर की समस्या है उसको एड्रेस करने की दिशा में भी हम आगे बढ़ेंगे। और देखो फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फूल, प्लांटेशन क्रॉप्स, ये सब चीज़ें ज़्यादा उगाई जाती हैं ना, तो इनका वैल्यू एडिशन भी ज़्यादा अच्छे से हो सकता है प्रोवाइडेड इंफ्रास्ट्रक्चर हो। ये पॉइंट हम बाद में डिस्कस करेंगे कि हॉर्टिकल्चर के जो कुछ क्रॉप्स हैं उनके लिए कोल्ड स्टोरेज की व्यवस्था होना ज़रूरी है, अदरवाइज ये ख़राब हो जाते हैं। तो मतलब पॉइंट ये है, हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स की सहायता से कॉटेज इंडस्ट्रीज लगाने का स्कोप ज़्यादा है, यानी जो आम है, सेब है, इनकी प्राइमरी प्रोसेसिंग करके कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनाया जा सकता है जो मार्केट में ज़्यादा दाम पर बिके। जैसे सेब का अचार हो गया, एग्जाम्पल है, आम का अचार हो गया। मतलब कि कॉटेज इंडस्ट्री देखो वो इंडस्ट्री होती है जो घर में ही लगाई जाती है, फैमिली मेंबर्स उसमें लगे हुए हैं या फिर दूसरे कर्मचारी भी उसमें लगे हुए हैं, लेकिन घर से वो इंडस्ट्री चल रही है, तो इसे कहा जाता है कॉटेज इंडस्ट्री। नेक्स्ट पॉइंट ये है, चूँकि देखो हॉर्टिकल्चर सेक्टर में काफ़ी जो क्रॉप्स होती हैं वो लेबर इंटेंसिव होती हैं। लेबर इंटेंसिव होगी तो मतलब एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा जनरेट होंगी। तो ये सारे हमने पॉइंट्स डिस्कस किए जो बताते हैं हॉर्टिकल्चर सेक्टर की इंपॉर्टेंस के बारे में। बट देखो हॉर्टिकल्चर सेक्टर में चैलेंजेस भी हैं। सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है, जैसे देखो पैडी है, वीट है, इनका हार्वेस्टिंग साइकिल छोटा होता है, बट आप सेब उगाओगे, अमरूद उगाओगे, इनकी फसल पकने में ही लंबा समय लग जाता है, तो किसानों को ज़्यादा इंतजार करना पड़ता है फसल की हार्वेस्टिंग के लिए। दूसरा पॉइंट ये है, हमारे देश में ज़्यादातर जो हॉर्टिकल्चर कल्टीवेशन होता है ना, वो रेन फेड कल्टीवेशन है, यानी पूरी तरह से बारिश पर निर्भर है। इरिगेशन की व्यवस्थाएँ कम हैं उन एरियाज में जहाँ पे हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस होती हैं, यानी हॉर्टिकल्चर खेती की जाती है। नेक्स्ट है पुअर ट्री कैनोपी मैनेजमेंट। जैसे देखो आप आम के पेड़ उगा रहे हो तो काफ़ी बार किसान जो ना इतने ज़्यादा ट्रेंड नहीं होते, वो या तो दूर दूर आम के पेड़ उगा देंगे या फिर बिल्कुल नज़दीक नज़दीक उगा देंगे कि वो उगेंगे ही नहीं। जैसे बिल्कुल दो इतना नज़दीक नज़दीक पेड़ उगा दिए तो छोटे से एरिया में दो पेड़ रिसोर्सेज को शेयर करेंगे, दोनों ही जो पेड़ हैं अपने पोटेंशियल को अचीव नहीं कर सकेंगे। कई बार ऐसा होता है बिल्कुल दूर दूर पेड़ लगा दिए तो कैनोपी की जो मैनेजमेंट है वो ठीक से नहीं हो पाती किसानों से। और सरकार भी जितनी एक्सटेंशन सर्विसेज, एक्सटेंशन सर्विसेज मतलब जिससे किसान सीख सकें, बेस्ट एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को अडोप्ट कर सकें, तो सरकार ना जैसे वीट है, पैडी है, दालें हैं, उनके बारे में तो एक्सटेंशन सर्विसेज ज़्यादा देती हैं कि आप ऐसे दाल उगा लो, ऐसे वीट उगा लो, इतना फर्टिलाइजर इस्तेमाल करो। बट हॉर्टिकल्चर पर सरकार इतना ध्यान नहीं देती। एक्सटेंशन सर्विसेज की अगर हम बात करें, वैसे सरकार की स्कीम्स हैं जो हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन पॉइंट यहाँ पे एक्सटेंशन सर्विसेज का है, यानी किसानों को जागरूक करने संबंधित चीज़ों का है। नेक्स्ट, इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा आती है हॉर्टिकल्चर सेक्टर में टेक्नोलॉजीज को अडोप्ट करने की, और इसी से संबंधित पॉइंट ये भी है, इनिशियल इनपुट कॉस्ट भी ज़्यादा है। अब देखो आपने चूंकि हार्वेस्टिंग साइकिल बड़ा होता है, आपने इतने बड़े एरिया में सेब उगा दिए पहाड़ों में या फिर आम उगा दिए, आप इंतज़ार कर रहे हो एक साल तक, मान लीजिए कुछ पौधे को कुछ डिजीज़ हो गया या फिर कुछ ऐसा हो गया, आपकी एक साल की पूरी मेहनत पानी में लग जाएगी। शुरू में आपको काफ़ी खर्चा करना पड़ता है पेड़ उगाने में, तो इनिशियल जो कॉस्ट है ना ज़्यादा है हॉर्टिकल्चर में। अब इसके बाद एस्पेक्ट आता है कैसे हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन को बूस्ट किया जा सकता है। इसके लिए काफ़ी सारे पॉइंट्स दिए जाते हैं, जैसे देखो प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करके, कैसे हाइब्रिड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। हाइब्रिड टेक्नोलॉजी जैसे आप काफ़ी बार न्यूज़पेपर्स में पढ़ते हो, टमाटर, चिली, खरबूजा और खीरा, इन सबको कंबाइन करके एक हाइब्रिड पौधा उगाया गया है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें आप पढ़ते हो, ऐसे हाइब्रिड टेक्नोलॉजी को डेवलप किया जा सकता है हॉर्टिकल्चर सेक्टर में प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट है हाई डेंसिटी प्लांटिंग सिस्टम। इसका मतलब देखो ये है, पौधों को करीब करीब तो उगाओ, नज़दीक नज़दीक तो उगाओ, लेकिन प्रॉपर टेक्निक्स एंड प्रोसीजर्स का इस्तेमाल करके। इसके बाद एरिया एक्सपेंशन पर फोकस किया जाए।
जैसे देखो अर्बन एरियाज़ में आज के समय में छतों पर खेती होने लगी है तो नई नई जैसे इसराइल में होती है खास करके अर्बन क्रॉपिंग तो ऐसी नई नई जो टेक्निक्स है ना, उनका इस्तेमाल करके एरिया को एक्सपेंड किया जाए। इसके बाद रिसोर्स यूज़ एफिशिएंसी इसका मतलब ये है रिसोर्सेज को अच्छे से यूटिलाइज किया जाए हॉर्टिकल्चर कल्टीवेशन में। जैसे देखो माइक्रो इरिगेशन का इस्तेमाल करके मतलब ज़्यादा पानी वेस्ट ना हो माइक्रो इरिगेशन का इस्तेमाल किया जाए फर्टिगेशन फर्टिगेशन में क्या होता है, जैसे ड्रिप इरिगेशन से जो सिंचाई होती है ना, उसी में फर्टिलाइजर्स को मिला दिया जाता है, इसे कहा जाता है फर्टिगेशन। तो रिसोर्सेज अच्छे से यूटिलाइज हो जाते हैं, फर्टिलाइजर बिल्कुल जड़ों में चला जाता है। मैकेनाइजेशन का इस्तेमाल कीजिए लेबर कॉस्ट को कम करने के लिए। हालाँकि देखो, अगर ये करेंगे फिर तो वो वाला पॉइंट नलीफाई हो जाता है ना, जो हम बोल रहे थे कि हॉर्टिकल्चर की सहायता से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी जनरेट की जा सकती हैं, अगर मशीनों का इस्तेमाल ज़्यादा होगा। लेकिन अगर मशीनों का इस्तेमाल ज़्यादा होगा तो इनपुट पर खर्चा कम आएगा। नेक्स्ट है मार्केट एक्सेस को इम्प्रूव करना। मतलब कि किसान जो हॉर्टिकल्चर कल्टीवेशन करते हैं, उनको उनकी फ़सलों का उचित दाम दिलवाना और नज़दीक ही मंडियाँ हों ताकि उनको अपनी फ़सल बेचने के लिए ज़्यादा दूर ना जाना पड़े। जो वैल्यू प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, उन पर फोकस करना। तो ये सारी चीज़ें की जा सकती हैं, ये सारे स्टेप्स उठाए जा सकते हैं हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन को बूस्ट करने के लिए। जनरल से पॉइंट्स हैं मतलब ऐसा नहीं कि बहुत यूनिक से ये पॉइंट्स हैं। वैसे सरकार का एक मिशन भी है, नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन। ये सरकार ने लॉन्च किया था 2005-2006 में टेंथ फाइव ईयर प्लान के दौरान। ये जो मिशन है ना, ये हॉर्टिकल्चर सेक्टर की होलिस्टिक ग्रोथ इंश्योर करने के लिए सरकार ने लॉन्च किया था। इस मिशन में अलग अलग एरियाज में अलग अलग स्ट्रेटजी अपनाई गई है और इस मिशन की सहायता से 9 crore metric ton of fruits on 63 lakhs hectare land पर उगाया गया है ड्यूरिंग 2015-16। थोड़ा पुराना डेटा है 2015-16 का। चूँकि देखो हॉर्टिकल्चर फार्म्स छोटे होते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न ज़्यादा आता है, तो छोटे और जो मंझले किसान हैं वो अपनी इनकम्स को इंक्रीज कर सकते हैं। आमतौर पर उनका लैंड छोटा होता है ना, जैसे एक एकड़ है, एक एकड़ पर अगर वीट उगाएँगे तो ज़्यादा फायदा नहीं होगा, लेकिन हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स को अगर उगाएँगे तो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, थोड़ी इन्वेस्टमेंट पर ज़्यादा रिटर्न्स आने की संभावना है। मल्टीपल क्रॉप्स एक साल में उगा सकते हैं फार्मर्स। जैसे तीन चार मान लीजिए आम के पेड़ लगाए हैं तो कुछ फूल लगा दिए, मतलब कई कई जो इतनी सारी कैटेगरीज हमने डिस्कस की ना, अलग अलग पौधे लगाए जा सकते हैं। हो सकता है कि कुछ का जो हार्वेस्टिंग साइकिल है ज़्यादा हो, लेकिन कुछ का कम भी तो होगा ना। और वो क्षेत्र जहाँ पे बारिश कम होती है, जहाँ पे पैडी वीट इनको उगाना मुश्किल है, वहाँ पे हॉर्टिकल्चर जो क्रॉप्स हैं वो किसानों के लिए वरदान साबित हो रही हैं।
लास्ट में आर्टिकल में कहा जाता है, देखो नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन को लॉन्च करने के बाद हॉर्टिकल्चर सेक्टर में सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस देखने को मिली है। पिछले 10 सालों में हॉर्टिकल्चर सेक्टर में जो एरिया है वो 2.7 परसेंट पर ईयर की रेट से बढ़ा है और प्रोडक्शन जो है वो 7 परसेंट पर एनम के रेट से बढ़ी है। गवर्नमेंट ने और भी इनिशिएटिव्स लॉन्च किए हैं, जैसे इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत high density plantation, protected cultivation, micro irrigation, quality planting material, इन सब चीज़ों पर सरकार ने ध्यान दिया है। कंक्लूजन में कहा जा सकता है हमारे देश में अब धीरे धीरे हॉर्टिकल्चर पर किसान भी ज़्यादा ध्यान देने लगे हैं, लेकिन अभी भी स्टेट गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, इनको और ज़्यादा प्रयास करने की आवश्यकता है, जैसे कोल्ड स्टोरेज का इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना, मार्केट की अवेलेबिलिटी अभी भी लिमिटेड है, तो इन सब चीज़ों पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसे प्राइस फ्लक्चुएशन एक ऐसा इशू है, कभी फ्रूट्स के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, कभी बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, तो प्राइस स्टेबिलिटी को इंश्योर करना भी जरूरी है। तो ये वो चीज़ें हैं जिन पर सरकारों को ध्यान देने की आवश्यकता है ताकि किसान और ज़्यादा आकर्षित हों हॉर्टिकल्चर कल्टीवेशन की तरफ। ये हमने पूरा इशू डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Aukus से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो बैकग्राउंड आपको पता है, Aukus मतलब तीन कंट्रीज का एक group, UK, US and Australia. इस ग्रुप को कुछ ही दिनों पहले इस्टेब्लिश किया गया था और जब ग्रुप की फॉर्मेशन को अनाउंस किया गया था तो ये भी कहा गया था कि यूएस ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन वाली टेक्नोलॉजी देगा। तो इससे फ्रांस गुस्से में आ गया था क्योंकि इससे पहले ऑस्ट्रेलिया फ्रांस से डीजल से चलने वाली सबमरीन परचेज करने वाला था, लेकिन यूएस ने जब टेक्नोलॉजी देने का अनाउंस किया ऑस्ट्रेलिया को, तब ऑस्ट्रेलिया ने ऑस्ट्रेलिया ने फ्रांस को तो मना कर दिया कि हम आपसे डीजल से चलने वाली सबमरीन नहीं लेंगे। तो फ्रांस ने कहा ये तो देखो पीठ पे छुरा घोंपने वाली बात है। फ्रांस दोनों से नाराज हो गया, यूएस से भी और ऑस्ट्रेलिया से भी। तो अब हाल ही में जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग हुई थी ना क्लाइमेट चेंज से संबंधित यूके के शहर ग्लासगो में, इस कॉन्फ्रेंस के दौरान यूएस और फ्रांस के राष्ट्रपति आपस में मिले। तो यूएस के राष्ट्रपति बाइडेन ने तो कह दिया कि हमने Aukus का जो अनाउंसमेंट था वो ठीक से हैंडल नहीं किया, गलत ढंग से हैंडल किया, हम फ्रांस के साथ हमने जो कुछ किया उसके लिए हमें रिग्रेट है, खेद है। तो फ्रांस की नाराजगी जो है वो थोड़ी दूर हो गई यूएस से। तो फ्रांस ने कहा कि ठीक है चलो यूएस की गलती नहीं है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें, ऑस्ट्रेलिया से फ्रांस की नाराजगी अभी भी दूर नहीं हुई है, लेकिन राइटर कहते हैं दूर हो जाएगी, इनको आज नहीं तो कल एक साथ आना ही पड़ेगा। ये वेस्टर्न कंट्रीज हैं, इनके जो कंसर्न्स हैं वो एक जैसे ही हैं।
इसके बाद देखो कई सारे एस्पेक्ट्स डिस्कस कर किए जाते हैं आर्टिकल में Aukus से संबंधित। जैसे देखो Aukus का निर्माण जब हुआ ना तो हमने भी आर्टिकल में एक पॉइंट डिस्कस किया कि अब ऑस्ट्रेलिया के पास न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन होगी ना तो इंडियन ओशन में ऑस्ट्रेलिया की सबमरीन जब आएगी तो इंडिया भी इससे इनसिक्योर महसूस करेगा। इंडिया के अलावा ये जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है ना, ये भी इनसिक्योर महसूस करेंगे ऑस्ट्रेलिया के पास ऐसी टेक्नोलॉजी आएगी। इवन न्यूजीलैंड ने भी कह दिया कि हमारे आसपास तो भैया आप ये न्यूक्लियर वाली सबमरीन है मत लेके आना न्यूजीलैंड के वाटर में। तो अब ना ऑस्ट्रेलिया ने इन सब के कंसर्न्स को शांत करने की कोशिश की है। ऑस्ट्रेलिया ने यह कहा है कि इस पूरे रीजन में आसियान की जो सेंट्रल सेंट्रलिटी है वो बरकरार रहेगी, यानी आसियान को कोई खतरा नहीं है हमारी इस सबमरीन से या फिर हमारे इस ग्रुप से आसियान को कोई खतरा नहीं है। तो आसियान के जो कंसर्न्स है ना, उनको ऑस्ट्रेलिया ने एड्रेस करने की कोशिश की है। यही बात ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को भी बोली है। ऑस्ट्रेलिया ने कहा है जो ऑलरेडी न्यूक्लियर फ्री जोन की ट्रीटीज हैं, जैसे South South Pacific nuclear free zone treaty, इसके अलावा treaty of South East Asia nuclear weapon free zone, ये ट्रीटीज हम वायलेट नहीं करेंगे। हम पूरी तरह से इंश्योर करेंगे कि ये ट्रीटी जो है किसी प्रकार से इनका वायलेशन ना हो। तो मतलब साफ है, ऑस्ट्रेलिया ने आसियान और बाकी जो देश जैसे न्यूजीलैंड वगैरह, इनके कंसर्न्स को एड्रेस करने की कोशिश की है जो इमर्ज होकर आए थे। यूएस ने जब ये अनाउंस किया था कि हम ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन देंगे। अब इसके बाद बात आती है कि देखो जो यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया, इनके बीच में जो पार्टनरशिप है ना, ऐसा कुछ नहीं है कि नई पार्टनरशिप हो, ये तो मतलब सदियों पुरानी इनके बीच में पार्टनरशिप है। यूएस और यूके इनके बीच में तो स्पेशल डिफेंस पार्टनरशिप है कितने सालों से। सेकेंड वर्ल्ड वार भी यूएस और यूके ने साथ मिलकर लड़ा था। और जब देखो यूएस न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण कर रहा था ना 1943 में, तो यूके भी न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण करना चाहता था। तो यूएस ने यूके को बोला कि आप अलग से क्या करोगे, आपका जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ना, हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम में आप मर्ज कर दो। तो यूएस का न्यूक्लियर प्रोग्राम था मैनहट्टन प्रोजेक्ट, इसी में यूके ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम मर्ज कर दिया था और कहा जाता है बाद में यूएस ने ही यूके को न्यूक्लियर वेपन्स प्रोड्यूस करने की टेक्नोलॉजी दी। इवन यूके ने अपना पहला जो न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट किया वो देखो ऑस्ट्रेलिया के मोंटीबेलो आइलैंड्स में कंडक्ट किया उन्नीस सौ बावन में। ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा देश है जहां पर अभी भी ब्रिटिश मोनार्क को यानी क्वीन को हेड ऑफ द स्टेट माना जाता है और पावर्स जो हैं ऑस्ट्रेलिया में वो संवैधानिक तौर पर एक्सरसाइज की जाती हैं गवर्नर जनरल ऑफ ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, जो कि यूके की मोनार्क के यानी क्वीन के रिप्रेजेंटेटिव हैं ऑस्ट्रेलिया में। तो इनकी रिलेशनशिप ना बहुत पुरानी है, ऐसा कुछ नहीं है कि Aukus ग्रुप बन गया, ये देश पहली बार एक साथ आए हैं। लेकिन हाँ, अब बोल ये रहे हैं ये देश यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया की हम इस ग्रुप की सहायता से अपनी रिलेशनशिप को बहुत आगे लेके जाएँगे। और इसके पीछे सबसे इंपॉर्टेंट रीजन जो रिस्पॉन्सिबल है वो है चाइना। चाइना देखो पिछले कुछ सालों में बहुत तेजी से ग्रो हुआ है। अभी तक देखो ऑस्ट्रेलिया ने ना चाइना को सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से ज़्यादा नहीं देखा था। ऑस्ट्रेलिया अभी तक चाइना को ट्रेड पर्सपेक्टिव से देखता था कि हाँ हमारा जो ट्रेड है वो इतना ज़्यादा होता है चाइना के साथ, चाइना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बट अब स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से ऑस्ट्रेलिया चाइना को देखने लगा है। ऑस्ट्रेलिया को लगता है 1942 की शुरुआत में, उस समय सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था, तो जापानीज सबमरीन्स ने सिडनी हार्बर पर अटैक कैरी आउट किया था। तो उसी प्रकार से चाइना की जो नेवल पावर है वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हुई है। आगे जाके चाइना ऑस्ट्रेलिया के ऊपर अटैक कर सकता है, जैसे जापान ने किया था सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान। इसलिए अब ऑस्ट्रेलिया अगर हम यूँ कहें एकदम से जाग गया है तो गलत नहीं होगा, क्योंकि अभी तक सिक्योरिटी पे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया ध्यान दे ही नहीं रहा था, लेकिन अब एकदम से चाइना को लेके ऑस्ट्रेलिया काफ़ी ज़्यादा चिंतित हो गया है। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन देना तो सिर्फ एक एस्पेक्ट है इस ग्रुप के बीच रिलेशनशिप का, और भी काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज को लेकर ये तीन देश आपस में कोऑपरेट करेंगे, जैसे cyber capability, artificial intelligence, quantum technology, under sea capability. तो अंडर सी कैपेबिलिटी यानी सबमरीन देना तो सिर्फ एक एस्पेक्ट है, दूसरे एस्पेक्ट्स में भी आपस में ये देश कोऑपरेट करेंगे। लास्ट में कंपैरिजन किया जाता है क्वाड और Aukus के बीच में। देखो क्वाड और Aukus अलग अलग हैं लेकिन कॉम्प्लीमेंट्री हैं, दोनों का जो मकसद है इनडायरेक्टली वो सेम ही है, चाइना को कंटेन करना। अगर एक चीज इंश्योर की जाए तो ज़्यादा फायदा होगा। जो Aukus ये ग्रुप है ना, ये पैसिफिक सेंटर्ड होना चाहिए, यानी आप ये देखिए पैसिफिक रीजन पर ज़्यादा ध्यान दे Aukus ग्रुप, अगर ऐसा होता है तो ज़्यादा फायदा है। क्यों? क्योंकि आसियान के जो कंसर्न्स हैं उनको भी एड्रेस किया जा सकता है। इनको लगेगा कि नहीं ये हमारे रीजन में Aukus ग्रुप एक्टिव नहीं है, ये पैसिफिक रीजन में है। इंडिया को भी इनसिक्योर महसूस होने की आवश्यकता नहीं है। तो अगर AUKUS group Pacific ocean centred होता है तो इंडियन ओशन रीजन में जो पावर का बैलेंस है वो अपसेट नहीं होगा। ये इंडिया के लिए, आसियान के लिए ठीक है। लास्ट में कंक्लूजन में तो यही बोला जाता है, चाइना की जो मिलिट्री कैपेसिटी है उसे देखो अब सीरियस लेने की आवश्यकता है। वैसे तो यूएसए अभी भी वर्ल्ड की मोस्ट पावरफुल मिलिट्री है, लेकिन चाइना की जो नेवल पावर है बहुत ज़्यादा बड़ी है, चाहे वो न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन हो, digital sorry diesel electric submarines हो, मतलब हर क्षेत्र में चाइना की जो नेवल पावर है वो इंक्रीज हुई है। क्वाड जो ग्रुप है अकेला सफिशिएंट नहीं है चाइना को काउंटर करने में। अभी तक क्वाड जो है वो एक मिलिट्री अलायंस भी नहीं बना है, तो इसलिए Aukus का बनना जो है क्वाड के लिए कॉम्प्लीमेंट्री है।
इससे अलग नहीं है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया Aukus से संबंधित। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल फ्यूल प्राइसेस से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? सेंट्रल गवर्नमेंट ने देखो दिवाली के मौके पर पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी कम कर दी। पेट्रोल पर पाँच रुपये पर लीटर के हिसाब से एक्साइज ड्यूटी को कम किया गया और डीजल पर दस रुपये पर लीटर के हिसाब से एक्साइज ड्यूटी को कम किया गया। और इसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने विभिन्न स्टेट्स और यूटीज़ को भी आह्वान किया कि आप भी कम कर दीजिए वैट पेट्रोल और डीजल के दामों पर। तो 20 से ज़्यादा स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने अब पेट्रोल और डीजल पर वैट को कम कर दिया है। तो दोनों ने कम कर दिया, स्टेट्स ने 20 स्टेट्स और यूटीज ने वैट को कम कर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्साइज ड्यूटी को कम कर दिया। तो इसका रिजल्ट ये निकला है, पेट्रोल और डीजल के जो दाम हैं हमारे देश में काफ़ी कम हो गए हैं। ऑलमोस्ट पेट्रोल के दाम पाँच परसेंट कम हुए हैं और डीजल के ग्यारह परसेंट। कई कई राज्यों में तो ये आंकड़ा ज़्यादा है। फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा देखो ये होगा, चूँकि हमारे देश में पूरा जो ट्रांसपोर्टेशन है, पूरा तो नहीं मतलब ज़्यादातर जो ट्रांसपोर्टेशन है पेट्रोल और डीजल के दामों पर ही डिपेंड करता है। तो अगर पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते हैं तो इन्फ्लेशन भी बढ़ती है। एक स्थान से दूसरे स्थान पर सामान ले जाने की जो कॉस्ट है वो इंक्रीज होती है। तो अब पेट्रोल और डीजल के दाम कम हो जाएंगे तो इन्फ्लेशन कम होगी, जनता कुछ सेविंग भी कर सकेगी। जो जनता सेविंग करेगी वो पैसा जनता दूसरी चीज़ों पर खर्च करेगी, तो मार्केट में डिमांड बढ़ेगी और हम जो हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन इंप्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं वो हम कर सकेंगे। सरकार कहती है, सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है, हमने इकोनॉमी को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया है। कुछ एक्सपर्ट्स बोलते हैं अभी बाई इलेक्शंस में बीजेपी की हार हुई, उसको ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है। खैर ये पॉइंट हमारे कोई काम का नहीं है राजनीति से संबंधित। और इसके बाद राइटर देखो ये बोलते हैं, आने वाले समय में ना पेट्रोल और डीजल के दाम ग्लोबल मार्केट में और भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं। तो मजबूरी में फिर हमारे देश में भी जो पेट्रोल और डीजल की कंपनीज है ना, पेट्रोलियम कंपनीज है, ये फिर से दाम इंक्रीज कर देंगी। उनके पास कोई चारा नहीं रहेगा। अगर इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल के दाम बढ़ते हैं तो क्या किया जाए? देखो इसके लिए बहुत सी चीज़ें करने की आवश्यकता है, शॉर्ट टर्म भी लॉन्ग टर्म भी। लॉन्ग टर्म जैसे कि देखो हम बार बार डिस्कस करते हैं, हमें फ्यूल के दूसरे अल्टरनेटिव्स पर भी ध्यान देना होगा जो सरकार दे भी रही है, जैसे कि न्यूक्लियर एनर्जी है, पावर प्लांट्स बन रहे हैं न्यूक्लियर वाले भी, रिन्यूएबल एनर्जी पर सरकार ध्यान दे रही है। इसके अलावा गैस पाइपलाइंस तो फिलहाल ठप पड़ी हैं, चाहे वो तापी हो या फिर ईरान पाकिस्तान इंडिया पाइपलाइन हो, मतलब जो भी दूसरे सोर्सेज ऑफ एनर्जी है ना, उनको सरकार को अब सीरियसली एक्सप्लोर करने की आवश्यकता है। स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स हैं, उनका भी सरकार इस्तेमाल करे जब दाम जो हैं पेट्रोल और डीजल के बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स में जो पेट्रोलियम है वो स्टोर करके रखा जाता है ऐसी सिचुएशन के लिए जब पेट्रोलियम की जो सप्लाई है वो बाधित होती है मतलब मुश्किल भरी घड़ियों के लिए पेट्रोलियम को स्टोर करके रखा जाता है। तो इसका इस्तेमाल तब भी किया जा सकता है जब दाम जो है पेट्रोल और डीजल के इंटरनेशनल मार्केट में, यानी क्रूड ऑयल के, क्रूड ऑयल के दाम इंटरनेशनल मार्केट में अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स में से पेट्रोलियम हम निकाल सकते हैं। इसके बाद लास्ट पॉइंट, पेट्रोल और डीजल को भी जीएसटी के अंतर्गत लाया जा सकता है। अभी देखो पेट्रोल और डीजल पर जीएसटी नहीं लगता। अगर पेट्रोल और डीजल पर जीएसटी लगना स्टार्ट हो जाएगा ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट की एक्साइज ड्यूटी, स्टेट का वैट, ये सब खत्म हो जाएँगे। और जीएसटी लगने का फायदा ये होगा, बिजनेस पर्पजेज के लिए जो पेट्रोल और डीजल इस्तेमाल होगा ना, उसके लिए जो जीएसटी लगेगा पेट्रोल और डीजल पर, उसे बिजनेस फर्म्स के द्वारा इनपुट क्रेडिट के तौर पर क्लेम किया जा सकेगा। तो ये कुछ पॉइंट्स हमने डिस्कस किए, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल मनरेगा पेमेंट्स से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। आर्टिकल में देखो एक एनेक्डोट का जिक्र किया जाता है, जैसे कोई पर्सन है जिनका नाम है मुल्ला नसरुद्दीन। उनकी ना एक चाबी खो गई थी घर की, मान लीजिए घर है, घर की चाबी खो गई थी, तो वो अपने घर की चाबी ढूंढ रहे थे। कहाँ पे? एक स्ट्रीट लाइट के नीचे। ये स्ट्रीट लाइट है मान लीजिए, स्ट्रीट लाइट के नीचे वो अपने घर की चाबी ढूंढ रहे थे। तो वहाँ से एक पर्सन गुजरा, उस पर्सन ने मुल्ला नसीरुद्दीन से पूछा कि क्या ढूंढ रहे हो? तो नसीरुद्दीन ने जवाब दिया कि मैं अपने घर की चाबी ढूंढ रहा हूँ, ताले की चाबी खो गई है। तो उस रोड पर गुजरने वाले व्यक्ति ने पूछा क्या आपको पता है, मतलब जहाँ पे आप ढूंढ रहे हो चाबी वहीं मिली है? तो नसीरुद्दीन ने जवाब दिया कि मेरे घर की चाबी जो है वो घर के आसपास गुम हो गई है। तो, तो उसने जो पास से गुजर रहा था उस पर्सन ने कहा कि क्या मूर्ख आदमी हो यार आप, कि घर की चाबी आपकी घर के आसपास गुमी है और आप रोड पर जो स्ट्रीट लाइट है उसके नीचे चाबी ढूंढ रहे हो। तो नसीरुद्दीन ने जवाब दिया कि लाइट तो एक्चुअली यही है ना, घर के आसपास लाइट नहीं है, तो मैंने सोचा जहां पे लाइट है वहीं पे चाबी ढूंढ लेता हूं। इस कहानी का क्या लेना देना है मनरेगा से, अब पता लगेगा आपको। थोड़ा एक बार डिस्कस कर लेते हैं इशू क्या है। इशू देखो ये है, दिवाली पर ना आठ करोड़ मनरेगा की जो पेमेंट्स हैं वो पेंडिंग हैं। इस साल सरकार ने मनरेगा के लिए जितना पैसा एलोकेट किया है ना, वो पिछले साल के अपेक्षाकृत, पिछले साल के रिवाइज्ड बजट एलोकेशन के अपेक्षाकृत चौंतीस परसेंट कम है। जबकि सरकार कहती है सफिशिएंट फंड्स अवेलेबल हैं। अगर देखो सफिशिएंट फंड्स अवेलेबल हैं तो इतना लेट क्यों हो रहा है? देखो एक्ट में प्रोविजंस ये हैं, दो स्टेजेस के तहत पैसा जाता है मनरेगा वर्कर्स के अकाउंट में। पहली स्टेज ये होती है कि मान लीजिए खेत है या फिर मतलब कोई पब्लिक प्लेस है जहां पे किसी मनरेगा वर्कर ने काम किया, तो काम कंप्लीट होने के बाद स्टेट जो है सेंटर को एफटीओ सेंड करता है, यानी फंड ट्रांसफर ऑर्डर।
स्टेट सेंटर को बोलता है कि इस पब्लिक प्लेस में इस मनरेगा वर्कर ने काम कर दिया है, ये इस मनरेगा वर्कर का नाम है, ये अकाउंट डिटेल्स हैं, आप पैसा इस मनरेगा वर्कर के खाते में भेज दीजिए। स्टेट को ऐसा ना आठ दिनों के अंदर अंदर करना होता है। यानी स्टेट को फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर जो है सेंटर को काम कंप्लीट होने के आठ दिनों के अंदर अंदर भेजना होता है। उसके बाद दूसरी स्टेज में बारी आती है सेंट्रल गवर्नमेंट की। सेंट्रल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है, स्टेट ने जो फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर भेजा है ना, उसके हिसाब से उस मनरेगा वर्कर के खाते में पैसे सेंड करना। सेंट्रल गवर्नमेंट को यह काम सात दिनों के अंदर अंदर करना होता है, यानी पंद्रह दिनों के अंदर अंदर मनरेगा वर्कर के खाते में पैसे चले जाने चाहिए, लेकिन जाते नहीं हैं। डेटा ये बोलता है, फ़र्स्ट स्टेज में जो डिले है वो पिछले कुछ महीनों में कम हुआ है, लेकिन सेकंड स्टेज में जो डिले है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ़ से डिले जो है वो ज़्यादा होता है। वैसे प्रोविज़न ये भी है मनरेगा एक्ट में कि पंद्रह दिनों के बाद अगर डिले होता है तो पर डे के हिसाब से मनरेगा वर्कर को कंपनसेशन मिलेगा। लेकिन सरकार पेमेंट आर्किटेक्चर का बहाना बना लेती है। सरकार कहती है कि टेक्निकल चीज़ों की वजह से डिले हो रहा है। अब बात कीजिए वही कहानी मुल्ला नसरुद्दीन वाली। एक्चुअली ना सरकार को चाबी ढूंढनी चाहिए अपने घर के आसपास, लेकिन सरकार चाबी ढूंढ रही है स्ट्रीट लाइट के नीचे। यानी सरकार को फंड एलोकेशन ज़्यादा करना चाहिए मनरेगा के लिए, जबकि सरकार बहाना बना रही है कि टेक्निकल रीजंस की वजह से डिले हो रहा है। एक और चीज़, सरकार ने ना मार्च दो को एक ऑर्डर पास किया कि जो भी पेमेंट जाती है ना वर्कर्स को, वो कास्ट के आधार पर सेग्रीगेट होनी चाहिए। मतलब कितनी पेमेंट एससी वर्कर्स को गई है, कितने एसटी वर्कर्स को चाहिए है, कितनी अदर कास्ट के वर्कर्स को गई है। हालाँकि देखो ये काम काफ़ी कम्बरसम था, लेकिन फिर भी होना स्टार्ट हुआ। स्टेट लेवल पे जो अकाउंटेंट थे उन्होंने शिकायत भी की कि देखो इससे तो चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं और डिले भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं, ये करना ज़रूरी है, हमें पता लगाना ज़रूरी है कौन से कास्ट के वर्कर्स को ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है मनरेगा से। लेकिन चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो गई इससे। जब तक देखो ये चीज़ चल रही थी, डेटा में ये सामने आया एससी और एसटी वर्कर्स को डिले जो था थोड़ा कम था, जबकि नॉन एससी एसटी वर्कर्स को ज़्यादा डिले के साथ पैसा जा रहा था। हालाँकि अब मना कर दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने कि ठीक है, आप कास्ट सेग्रीगेशन मत कीजिए, कौन सी कास्ट के वर्कर्स को पैसा गया है, लेकिन फिर भी देखो डिले जो है वो अभी कम नहीं हुआ है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने बड़े बड़े दावे किए थे कि अब आधार कार्ड की सहायता से, मतलब जो पेमेंट सिस्टम है उसके थ्रू पैसा जाता है तो डिले कम होगा। लेकिन पहले जो अकाउंटिंग का सिस्टम था ना, उसमें भी उतना ही टाइम लगता था, अभी भी उतना ही टाइम लगता है कि फिर आपने जो आधार बेस्ड कंपलसरी किया है, डायरेक्ट अकाउंट में पैसा जाता है, तो फिर उससे डिले क्यों कम नहीं हुआ? इससे ये सेंट्रल गवर्नमेंट को जवाब देना चाहिए कि आपने नई नई टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया, आधार कार्ड से मनरेगा कार्ड को लिंक कर दिया, फिर भी इतना देरी से पैसा जाता है, आखिरकार क्यों?
लास्ट में राइटर बोलते हैं इमीडिएटली देखो पचास हज़ार करोड़ रुपए और ज़्यादा एलोकेट करने चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट को मनरेगा स्कीम के लिए। और अगर वर्कर्स का जो पेमेंट है डिले होता है तो इसके लिए उन्हें कंपनसेशन भी मिलनी चाहिए। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया मनरेगा से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल है, वो देखो लियोपर्ड के एक्सटिंक्शन से संबंधित है। ये सिर्फ़ न्यूज़ है इंडियन एक्सप्रेस की, इश्यू हम रिवाइज करेंगे अलग से। तो न्यूज़ ये है इंडियन एक्सप्रेस में आई थी, इंडिया में लियोपर्ड जो है वो आने वाले समय में लुप्त हो सकता है। ये स्टडी पब्लिश हुई journal global ecology and bio geography में। लियोपर्ड की देखो काफ़ी सारा डेथ्स होती हैं नॉर्थ इंडिया में एक्सीडेंट से। तो आने वाले 50 सालों में एक्सटिंक्ट हो सकता है, यानी लुप्त हो सकता है लियोपर्ड नॉर्थ इंडिया में। प्रोबेबिलिटी ऑफ़ एक्सटिंक्शन कितनी है? 83 परसेंट और पॉपुलेशन रोड किल्ड कितनी है? 19.4 परसेंट। 2019 के मानसून सेशन में यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने लोकसभा को इन्फॉर्म किया कि पिछले पाँच सालों में एलिफेंट्स के द्वारा दो लोगों को मारा गया है और टाइगर्स के द्वारा 100 से ज़्यादा लोगों को मार दिया गया। अब देखो इस ह्यूमन और वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट में ऐसा नहीं कि सिर्फ़ इंसान को नुकसान पहुँचता है, बहुत सारे निर्दोष जानवर भी मारे जाते हैं इस ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट में। ये जो कंफ्लिक्ट होता है, ना सिर्फ़ प्रोटेक्टेड एरियाज़ जैसे नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में होता है, बल्कि human wild life conflict protected areas के बाहर भी होता है और अलग अलग फॉर्म में होता है। जैसे देखो, बंदरों के द्वारा अर्बन सेक्टर्स में उत्पात मचाना, फार्मर्स का आरोप रहता है कि वाइल्ड पिग्स और एलिफेंट्स जो हैं वो खड़ी फ़सल को नुकसान पहुंचाते हैं और बहुत बार टाइगर्स और लियोपर्ड्स नुकसान पहुंचाते हैं ह्यूमन बींग्स को। ये सब क्या है? ये सब एग्जाम्पल्स हैं ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट के। इसके बाद हम कुछ रीजंस की बात करते हैं जिनकी वजह से ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स के बीच कंफ्लिक्ट लगातार इंक्रीज हो रहे हैं। देखो, सबसे पहला और कॉमन रीजन ये है, एनिमल्स का जो हैबिटेशन है वो सिकुड़ रहा है। ह्यूमन बींग्स की बढ़ती आबादी के कारण और डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ के कारण जंगलों को काटा जा रहा है। इसका परिणाम यह निकलता है, एनिमल्स के लिए जंगलों में रहने के लिए एरिया कम हो जाता है और जाने अनजाने वो जंगल से बाहर आ जाते हैं और उनका सामना होता है ह्यूमन बींग्स से। इसके बाद नेक्स्ट रीजन है डिस्टर्ब्ड फ़ूड चेन्स। देखो, कुछ एनिमल्स पर तो सरकार ने काफ़ी फोकस किया है, फॉर एग्जांपल टाइगर। ऐसे एनिमल्स की संख्या पहले के अपेक्षाकृत इंक्रीज हुई है, लेकिन अब बड़े हुए टाइगर्स की जो संख्या है उनके लिए पर्याप्त मात्रा में प्रे नहीं है, शिकार नहीं है, तो उन्हें मजबूरी में जंगल से बाहर आना पड़ता है शिकार की तलाश में, और इस वजह से उनका ह्यूमन बीइंग से सामना हो जाता है, यहाँ पे कंफ्लिक्ट जनरेट होता है। नेक्स्ट, देखो, जैसा हमने डिस्कस किया, बढ़ती हुई आबादी के कारण जंगलों के तुरंत बाहर, जैसे national parks wild life sanctuaries, उनके तुरंत आउटसाइड वाले एरिया में आपको खेत देखने को मिल जाएँगे। अब काफ़ी सारे एनिमल्स ऐसे हैं जैसे एलिफेंट्स, वो जब खेतों में खड़ी किसानों की फ़सलों को खाते हैं जो कि उनको काफ़ी न्यूट्रिशियस लगती हैं, तो ऐसी सिचुएशन में किसानों के बीच और एलिफेंट्स के बीच कंफ्लिक्ट पैदा हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, जब देखो फॉरेस्ट में सूखा आता है या फिर बाढ़ आती है और कोई दूसरे प्रकार की कैलेमिटी आती है, तब भी जानवर खाने की तलाश में, पानी की तलाश में और शेल्टर की तलाश में जंगलों से बाहर आ जाते हैं और कंफ्लिक्ट पैदा हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, एक्सीडेंटल डेथ्स। अब जैसे देखो डेवलपमेंट एक्टिविटीज बढ़ी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रीज हुआ है, तो बहुत से जंगल ऐसे हैं जिनके बीचों बीच रेलवे लाइन गुजरती है, रोड गुजरते हैं, इलेक्ट्रिक वायर्स गुजरती हैं, तो कई बार एक्सीडेंटल डेथ्स भी एनिमल्स की हो जाती हैं, जैसे ट्रेन के नीचे आने से, किसी व्हीकल के नीचे आने से या फिर करंट लगने से। तो ये हमने बात की रीजन्स की। अगर देखो अब कंसिक्वेंसेस की बात करें, इन बढ़ते कंफ्लिक्ट्स का कंसिक्वेंस क्या निकलता है? देखो जाने तो दोनों की जाती ही हैं, एनिमल्स की भी और ह्यूमन बींग्स की भी, लेकिन इन कंफ्लिक्ट्स के कारण फॉरेस्ट में और फॉरेस्ट के आसपास जो लोग रहते हैं उनकी एनिमल्स के प्रति एक नफरत का भाव पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से कंफ्लिक्ट्स और ज्यादा होने लगते हैं और ये विशियस साइकिल चल पड़ता है। कुछ लोग देखो इसे एक डिबेट की शक्ल दे देते हैं, ह्यूमन बींग्स वर्सेस एनिमल्स। देखो अर्थ पर जितना हक ह्यूमन बींग्स का है उतना ही हक एनिमल्स का ही है, तो हमें ऐसा तो कोई रास्ता निकालना ही होगा जिससे दोनों को एग्जिस्ट कर सकें। वैसे छोटे-छोटे और भी पॉइंट्स आप लिख सकते हो, जैसे प्रॉपर्टी का नुकसान होता है, जैसे खड़ी फसल जो है वो बहुत बार नील गाय या फिर एलिफेंट्स जो हैं उनको नुकसान पहुँचा देते हैं। लेकिन क्वेश्चन ये उठता है, क्या सरकार कुछ कर रही है इन बढ़ते कन्फ्लिक्ट्स को रोकने के लिए? अगर आंसर हाँ है तो फिर ये कन्फ्लिक्ट्स आखिरकार रुक क्यों नहीं रहे हैं और क्या और किया जाना चाहिए? लेकिन क्या किया जाना चाहिए वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी बात करते हैं सरकार आखिरकार कर क्या रही है। हाल ही में national board of wild life की एक स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा एक एडवाइजरी को अप्रूवल दिया गया ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट को टैकल करने के लिए, जिसमें देखो सबसे ज्यादा मुख्य बात यह है जो लोकल ग्राम पंचायत हैं उनको ज्यादा शक्तियाँ दी जाएँ, उनको एम्पावर किया जाए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के सेक्शन 11 क्लास 1 बी के तहत जो वाइल्ड एनिमल्स प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं उनसे निपटने के लिए। समझ गए? मतलब लोकल पंचायत को ज्यादा इन्वॉल्व किया जाए प्रॉब्लमेटिक वाइल्ड लाइफ एनिमल्स से डील करने के लिए। दूसरा, जंगल के अंदर ही प्रॉपर वाटर सोर्सेज और फोडर की व्यवस्था की जाए ताकि खाने की तलाश में जो एनिमल्स हैं वो जंगल से बाहर ना आए।
अगर देखो एनिमल्स फ़सल को नुकसान पहुँचा भी देते हैं तो प्रधानमंत्री फ़सल बीमा योजना के तहत किसानों को क्रॉप कंपनसेशन जल्द से जल्द मिलना चाहिए। और काफ़ी बार जो ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स के बीच कंफ्लिक्ट के कारण इंसान की जान चली जाती है तो उसके लिए भी फैमिली को कंपनसेशन जल्द से जल्द मिलना चाहिए। इनिशियल अमाउंट तो 24 घंटे के अंदर मिलना चाहिए। देखो, इंसान तो वापस नहीं आ सकता, लेकिन कंपनसेशन की रकम अगर तुरंत मिलती है 24 घंटे के अंदर तो थोड़ा सा जख्म जो है वो ज़रूर भरा जा सकता है। नेक्स्ट, बहुत बार जैसा होता है कि एक्सीडेंट्स के कारण एनिमल्स की डेथ हो जाती है तो इसके लिए प्रॉपर बैरियर लगा के रखा जाए, अर्ली वार्निंग सिस्टम की भी व्यवस्था की जाए। इसके अलावा देखो, एडवाइजरी में और छोटे छोटे बहुत सारे पॉइंट्स हैं, जैसे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उन स्पॉट्स की, उन लोकेशंस की पहचान करे जहाँ पे पास्ट में एनिमल्स और मैन के बीच कंफ्लिक्ट हुए हैं, क्योंकि उन लोकेशंस पर आगे भी कंफ्लिक्ट हो सकते हैं। नेक्स्ट, गाँव वालों में प्रॉपर टोल फ्री नंबर को प्रचारित किया जाए ताकि कभी भी उन्हें कोई एनिमल दिखे जो फॉरेस्ट से बाहर आ गया है, जिनसे इंसान को खतरा है, तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को इसके बारे में जल्द से जल्द सूचित किया जाए। तो ये जो एडवाइजरी थी, इसे अब अप्रूवल दे दिया गया है national board of wild life की स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा। इसके अलावा भी देखो, एक national wild life action plan है 2017 से लेके 2031 तक के लिए। इस national wild life action plan में भी काफ़ी सारी गाइडलाइंस दी गई हैं ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट को कम करने के लिए। इन इस एक्शन प्लान में सबसे मुख्य गाइडलाइन तो ये है, ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट जहाँ पर भी होता है उसका एक डेटाबेस मेंटेन किया जाए। ये डेटाबेस स्टेट लेवल पर, रीजनल लेवल पर और नेशनल लेवल पर अलग अलग मेंटेन किया जाए। और देखो, जैसा हमने डिस्कस किया था कि बहुत बार कुछ एनिमल्स की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो एनिमल्स की जो पॉपुलेशन है वो साइंटिफिक ढंग से मैनेज की जाए, लैंड यूज प्रैक्टिस जो है वो भी साइंटिफिक ढंग से मैनेज की जाए। इसके साथ साथ कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व करना ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स के बीच कंफ्लिक्ट को टैकल करने के लिए वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव साबित होता है। तो इसके लिए देखो, कम्युनिटीज़ में अवेयरनेस फैलाई जाए, एजुकेशनल प्रोग्राम चलाए जाएँ। जैसे शेरनी मूवी में दिखाया गया है, वन मित्र जो हैं वो मदद करते हैं टाइगर्स को सेव करने में। उसी प्रकार से देखो, रियल लाइफ में भी बहुत सारी ऐसी लोकल कम्युनिटीज़ हैं जिस जिन्होंने एनिमल्स को बचाने में अहम भूमिका निभाई है। जैसे कान्हा नेशनल पार्क में बैगास की जो कम्युनिटी है उन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। Soligas in BRT tiger reserve और बिश्नोई ट्राइब ऑफ राजस्थान, ये वो ट्राइब्स हैं, वो कम्युनिटीज़ हैं जिन्होंने एनिमल्स को प्रिजर्व करने में बहुत अच्छा काम किया है।
वैसे देखो, अगर कुछ एनिमल्स की संख्या बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाती है, जैसे वाइल्ड बोर और नील गाय इन बिहार और मंकीज इन हिमाचल प्रदेश, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में प्रोविजन है, उन एनिमल्स को वर्मिन डिक्लेयर किया जा सकता है, यानी बाद में उनको मारने पर फिर सजा नहीं होगी कुछ समय तक। मास स्टेरिलाइजेशन ड्राइव भी चलाया जा सकता है ताकि एनिमल्स की संख्या, कुछ एनिमल्स की संख्या अगर बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है तो उनकी पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल किया जा सके। वैसे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने ministry of environment and forest conservation को ये कहा था कि आप कंसीडर कीजिए जहां जहां पे एलिफेंट कॉरिडोर है इंडिया में, उनको इको सेंसिटिव जोन्स डिक्लेयर कर दिया जाए। तो मतलब कहने का ये है, सरकार अपनी तरफ से प्रयास कर रही है ह्यूमन और वाइल्ड लाइफ के बीच कंफ्लिक्ट को कम करने के लिए, लेकिन और भी बहुत कुछ किया जाना बाकी है। क्या कुछ और किया जा सकता है? सबसे पहले तो देखो, हमें ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट का सोर्स पहचानना होगा। देखो, ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट का जो सोर्स है वो ह्यूमन बींग्स हैं, एनिमल्स नहीं है। क्यों? देखो, ह्यूमंस की पॉपुलेशन बड़ी है, एनिमल्स की पॉपुलेशन तो पहले के अपेक्षाकृत बल्कि कम हुई है। तो इस कंफ्लिक्ट के लिए आप बताइए कौन दोषी है? ह्यूमन बींग्स दोषी हैं। दूसरा, कम्युनिटी सेंट्रिक मैनेजमेंट और कंजर्वेशन पे हमें ध्यान देना होगा। जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया कि कुछ नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में और आसपास लोकल कम्युनिटीज ने एनिमल्स के कंजर्वेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, तो बाकी जगहों पर भी इन एग्जाम्पल्स को हमें रेप्लिकेट करना होगा। और एनिमल्स को कंजर्व करने के लिए हमें लैंडस्केप लेवल मैनेजमेंट की स्ट्रेटजी अपनानी होगी। लैंडस्केप लेवल स्ट्रेटजी में क्या होता है, काफ़ी सारे स्टेक होल्डर्स को, प्रोसेसेस को, रिसोर्सेज को इंटीग्रेटेड मैनर में मैनेज किया जाता है ताकि एनिमल्स, फॉरेस्ट और फॉरेस्ट में या फिर आसपास जो विलेजर्स रहते हैं सबके हितों का ध्यान रखा जा सके, सबके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके। नेक्स्ट, वैसे देखो सरकार ने प्रयास किए हैं अवेयरनेस फैलाने के, लेकिन अभी भी बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि विलेजर्स में अवेयरनेस का अभाव होता है, डर जाते हैं वो एनिमल्स के आने से और एकदम से एनिमल्स पर हमला कर देते हैं। अगर वो टाइमली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को सूचित करें तो एनिमल्स की भी जान बचाई जा सकती है, बल्कि एनिमल्स को रोका भी जा सकता है ह्यूमन बींग्स को नुकसान पहुंचाने से पहले। नेक्स्ट पॉइंट, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का सहारा लिया जाए 24 इंटू सेवन मॉनिटरिंग के लिए, एनिमल्स के आने एक फॉरेस्ट से दूसरे फॉरेस्ट के बीच जाने के लिए जो कॉरिडोर होते हैं उनको मैनेज करने के लिए, फ्रंटलाइन कैपेसिटी को इन्हेंस करने के लिए।
कुछ वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट्स का ये मानना है, अभी भी हमारे देश में फॉरेस्ट पर्सनल जो है, पुरानी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, पुराने ढंग से ट्रैंकुलाइजर्स का इस्तेमाल करते हैं जानवरों को पकड़ने के लिए, जबकि दूसरे देशों में काफ़ी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज वो अडोप्ट कर चुके हैं। तो इंडिया को यहाँ से सीखने की आवश्यकता है। सबसे लास्ट में पॉइंट ये दिया जाता है, बहुत बार देखो जैसे एलिफेंट्स की डेथ हो जाती है, ट्रेन के नीचे आने से या फिर करंट लगने से और भी जानवरों की डेथ हो जाती है तो इंफ्रास्ट्रक्चर को इस प्रकार से प्लान किया जाए कि वो एनिमल्स के रास्ते में ना आए और अगर ज़रूरी है तो फिर प्रॉपर बैरियर इस्टेब्लिश किए जाएँ ताकि एनिमल्स की डेथ इस प्रकार से ना हो ह्यूमन इस्टेब्लिश्ड इंफ्रास्ट्रक्चर की चपेटे में आने से। तो इस वीडियो में हमने ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को डिटेल से डिस्कस किया। Thank you thank you very much for discussion.